शिक्षा विभाग पैंसठ हजार से ज़्यादा पद हैं खाली, इसके बारे में विस्तार से बताएं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें, नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप बताते हैं शिक्षा विभाग में पैंसठ हजार से ज़्यादा पद हैं खाली, इसकी विस्तृत न्यूज। चतुर्थ श्रेणी से लेकर अध्यापकों तक की कमी। शिक्षा विभाग में पैंसठ हजार से ज़्यादा पद खाली हैं, इसे विभाग के कार्य जल्दी नहीं हो पा रहा है। साथ ही शिक्षकों व कर्मचारियों के काम में देरी हो रही है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से हाल ही में स्वीकृत और खाली पदों की संख्या को जारी की गई। इसमें बताया गया है कि दो लाख अट्ठानवे हजार छह सौ सात पद स्वीकृत है, जबकि पैंसठ हजार चार सौ बीस पद खाली हैं। शिक्षा विभाग में पद नहीं भरने से स्कूलों में अध्यापक भी कम हैं। इससे कई स्कूल एक या दो शिक्षक के भरोसे चल रहे हैं। साथ ही स्कूलों से सरकारी योजनाओं की जानकारी भी समय पर निदेशालय और शिक्षा विभाग तक नहीं पहुंच पा रही है। रिक्त पदों के कारण कार्य धीमी गति से चल रहे हैं। शिक्षा विभाग में राजपत्रित अधिकारी के अड़सठ हजार उनतीस पद स्वीकृत हैं, जिसमें बारह हजार पाँच सौ बीस पद खाली हैं। इसके अलावा अराजपत्रित अधिकारियों के दो लाख तीस हजार पाँच सौ अठहत्तर पद स्वीकृत हैं, जिसमें बावन हजार नौ सौ पद खाली हैं। सबसे ज्यादा ये पद हैं खाली। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के पंद्रह हजार आठ सौ तेईस पद, वरिष्ठ अध्यापक के बारह हजार इकहत्तर, व्याख्याता स्कूल शिक्षा नौ हजार दो सौ नवासी, कनिष्ठ सहायक सात हजार बासठ, अध्यापक लेवल द्वितीय पाँच हजार दो सौ सतहत्तर, अध्यापक लेवल प्रथम तीन हजार सात सौ चौपन। छह हजार मांगे दो हजार मिले। चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती राज्य सरकार करवाती है, वहीं एलडीसी की भर्ती समय समय पर होती है। इस बार शिक्षा विभाग ने छह हजार एलडीसी मांगे थे, लेकिन दो हजार ही मिले। व्याख्याता के पाँच हजार द्वितीय श्रेणी, अध्यापक के नौ हजार, लाइब्रेरियन के बारह सौ, पीटीआई के पैंतालीस सौ पदों पर भर्ती प्रक्रियाधीन है। अप्रैल में प्रिंसिपल की पदोन्नति कर दी जाएगी। आरपीएससी अधीनस्थ विभाग इन भर-, सभी भर्तियों को करवाता है, तो शिक्षा विभाग इनको नियुक्ति दे देता है। ये कहे हैं निदेशक नथमल डिडेल जी के द्वारा कहा गया है। तो ये है पूरी न्यूज की शिक्षा विभाग में पैंसठ से ज़्यादा पद खाली हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये हमें comment में बताइए। तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा LIKE SHARE करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।